श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में आप सुनेंगे सोम प्रदोष व्रत की कथा। आज वैशाख मास के कृष्ण पक्ष का प्रदोष व्रत है। बहुत से भक्त हैं जो प्रदोष का व्रत धारण करते हैं, लेकिन कई ऐसे भी भक्त हैं जो प्रदोष का व्रत नहीं कर पाते हैं। किसी भी कारणवश अगर आप प्रदोष का व्रत नहीं कर पाते हैं तो भी आज के दिन आपको शाम के समय संध्या काल में यानी कि प्रदोष काल में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा जरूर करनी चाहिए। संभव हो तो घर के आसपास कोई शिवालय हो तो वहां चले जाइए, शिव मंदिर में भगवान शिव की विधि विधान से पूजा कर लीजिए। क्योंकि देखिए, सोम प्रदोष का व्रत बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। ऐसे में आज के दिन यानी कि सोम प्रदोष के दिन संध्या काल में शिव मंदिर में दीपदान करने से मन की समस्त कामनाएं पूर्ण होती हैं। तो अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना हो तो आप चाहें तो आटे का दीपक बना सकते हैं और दीपक में अपनी इच्छा के अनुसार घी या तेल डाल सकते हैं। लंबी या गोल बाती जो भी आपके पास उपलब्ध हो उसी से आप दीप प्रज्वलित कर सकते हैं। ध्यान इतना रखना है कि जब आप दीपक प्रज्वलित कर लेते हैं तो दो लौंग ले लीजिए, फूल वाली लौंग, और अपने मन की कामना करते हुए दीपक में डाल दीजिए। बस इतना कर लीजिए, निश्चित ही आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। देखिए, सोम प्रदोष के दिन किया गया एक छोटा सा भी उपाय आपके जीवन में बड़ा बदलाव ला सकता है। और अगर आप प्रदोष का व्रत धारण करते हैं या धारण करना चाहते हैं तो व्रत के नियम और पूजा विधि के लिए कल ही वीडियो चैनल पर अपलोड हो चुकी है, उसे आप जरूर देख लीजिए। उस वीडियो में भी बहुत सारे ऐसे उपाय बताए गए हैं जिसे अगर आप आज करते हैं तो निश्चित ही भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपकी कोई भी मनोकामना हो, धन प्राप्ति की हो, संतान प्राप्ति की हो, विवाह की हो या सरकारी नौकरी की हो या मनचाही नौकरी की हो, कोई भी परेशानी आपके जीवन की हो समाप्त होती है और मन वांछित कामनाएं पूर्ण होती है। तो कल की वीडियो में बहुत से ऐसे अचूक उपाय बताए गए हैं, अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो जरूर देख लीजिए। और बात करें प्रदोष काल की पूजा के शुभ मुहूर्त के बारे में तो देखिए, त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो रही है 17 अप्रैल को शाम को तीन बजकर छियालीस मिनट पर और समाप्त होगी 18 अप्रैल को दोपहर में एक बजकर सत्ताईस मिनट पर। और प्रदोष काल की पूजा का शुभ मुहूर्त है 17 अप्रैल की शाम को 6 बजे से रात्रि आठ बजकर तीस मिनट तक। तो इसी शुभ मुहूर्त में आपको भगवान भोलेनाथ की, माता पार्वती की विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। चाहे घर में पूजा करें या मंदिर में करें, पूजा अवश्य करना है, इस बात का ध्यान रखिए। और अब सुनते हैं सोम प्रदोष व्रत की पौराणिक कथा। एक नगर में एक ब्राह्मणी रहती थी। उसके पति का स्वर्गवास हो गया था। उसका अब कोई भी आश्रयदाता नहीं था, इसलिए प्रातः होते ही वह अपने पुत्र के साथ भीख मांगने निकल पड़ती थी। भिक्षाटन से जो भी मिलता था उसी से वह स्वयं का और अपने पुत्र का पेट पालती थी। एक दिन ब्राह्मणी जब घर लौट रही थी तो उसे एक लड़का घायल अवस्था में कराहता हुआ मिला। ब्राह्मणी दयावश उसे अपने घर ले आई। वह लड़का विदर्भ का राजकुमार था। शत्रु सैनिकों ने उसके राज्य पर आक्रमण करके उसके पिता को बंदी बना लिया था और राज्य पर नियंत्रण कर लिया था, इसलिए वह मारा मारा फिर रहा था।
राजकुमार ब्राह्मण पुत्र के साथ ब्राह्मणी के घर रहने लगा। एक दिन अंशुमति नामक एक गंधर्व कन्या ने राजकुमार को देखा और उस पर मोहित हो गई। अगले दिन अंशुमति अपने माता पिता को राजकुमार से मिलाने लाई। उन्हें भी राजकुमार भाग गया। कुछ दिनों के बाद अंशुमति के माता पिता को शंकर भगवान ने स्वप्न में आदेश दिया कि राजकुमार और अंशुमति का विवाह कर दिया जाए। उन्होंने वैसा ही किया। ब्राह्मणी प्रदोष व्रत करती थी। उसके व्रत के प्रभाव और गंधर्वराज की सेना की सहायता से राजकुमार ने विदर्भ से शत्रुओं को खदेड़ दिया और पिता के राज्य को पुनः प्राप्त करके आनंद पूर्वक रहने लगा। राजकुमार ने ब्राह्मण पुत्र को अपना प्रधानमंत्री बनाया। ब्राह्मणी के प्रदोष व्रत के महात्म्य से जैसे राजकुमार और ब्राह्मण पुत्र के दिन फिरे, वैसे ही शंकर भगवान अपने अन्य सभी भक्तों के दिन भी फेरते हैं। सोम प्रदोष व्रत की पहली कथा समाप्त हुई और अगली कथा सुनने से पहले कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखिए। प्रदोष व्रत की दूसरी पौराणिक कथा के अनुसार एक बार किसी नगर में एक बड़ा साहूकार रहता था। उसके घर में पैसों की कोई भी कमी नहीं थी, लेकिन उसके कोई संतान नहीं थी। कोई संतान न होने के कारण वह बहुत दुखी रहता था। संतान प्राप्ति के लिए वह हर सोमवार को व्रत रखता था और पूरी शिव भक्ति के साथ मंदिर जाता था और भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करता था। पति पत्नी दोनों माता पार्वती और भगवान भोलेनाथ की पूजा किया करते थे। तो उनकी भक्ति देखकर एक दिन माँ पार्वती प्रसन्न होकर साहूकार की इच्छा पूरी करने के लिए भगवान शिव से अनुरोध करने लगी। पार्वती जी के आग्रह पर भगवान शिव ने कहा कि हे पार्वती, इस संसार में हर प्राणी को उसके कर्मों का फल मिलता है और जिसके भाग्य में जो लिखा होता है उसे वो भोगना ही पड़ता है। लेकिन पार्वती जी ने उस साहूकार की भक्ति देखकर उसकी मनोकामना पूर्ण करने की इच्छा व्यक्त की। माता पार्वती के आग्रह पर भगवान शिव जी ने साहूकार को पुत्र प्राप्ति का वरदान तो दिया, लेकिन उन्होंने बताया कि वह बालक बारह वर्ष तक ही जीवित रहेगा। माता पार्वती और भगवान शिव की बातचीत को साहूकार सुन रहा था, इसलिए उसे न तो इस बात की बहुत खुशी हुई और न ही बहुत दुख हुआ, बल्कि वह पहले की ही भांति भगवान शिव की पूजा करता रहा। कुछ समय के बाद साहूकार की पत्नी ने एक पुत्र को जन्म दिया। जब वह बालक ग्यारह वर्ष का हुआ तो उसे पढ़ने के लिए काशी भेज दिया गया। साहूकार ने पुत्र के मामा को बुलाकर उसे बहुत सारा धन देते हुए कहा कि तुम इस बालक को काशी विद्या प्राप्ति के लिए ले जाओ। तुम लोग रास्ते में यज्ञ कराते हुए जाना और ब्राह्मणों को भोजन दक्षिणा देते हुए जाना। दोनों मामा भांजे इसी तरह यज्ञ करते और ब्राह्मणों को दान दक्षिणा देते काशी नगरी निकल पड़े। इस दौरान रात में एक नगर पड़ा, जहां नगर के राजा की कन्या का विवाह हो रहा था। लेकिन जिस राजकुमार से उसका विवाह होने वाला था वह एक आंख से काना था। राजकुमार के पिता ने अपने पुत्र के काना होने की बात को छुपाने के लिए सोचा कि क्यों न साहूकार के पुत्र को दूल्हा बनाकर राजकुमारी से विवाह करा दूं। विवाह के बाद इसको धन देकर विदा कर दूंगा और राजकुमारी को अपने नगर ले जाऊंगा।
लड़के को दूल्हे के वस्त्र पहनाकर राजकुमारी से विवाह करा दिया गया। लेकिन साहूकार का पुत्र बहुत ईमानदार था और उसे ये बात बिल्कुल भी सही नहीं लगी। इसलिए उसने अवसर पाकर राजकुमारी के दुपट्टे पर लिखा कि तुम्हारा विवाह तो मेरे साथ हुआ है, लेकिन जिस राजकुमार के संग तुम्हें भेजा जाएगा वह एक आंख से काना है। मैं तो काशी पढ़ने जा रहा हूँ। जब राजकुमारी ने चुन्नी पर लिखी बातें पढ़ी तो उसने अपने माता पिता को यह बात बताई। राजा ने अपनी पुत्री को विदा नहीं किया। फिर बारात वापस चली गई। दूसरी ओर साहूकार का लड़का और उसका मामा काशी पहुंचे और वहां जाकर उन्होंने यज्ञ किया। जिस दिन लड़का बारह साल का हुआ उस दिन भी यज्ञ का आयोजन था। लड़के ने अपने मामा से कहा कि मामा, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। मामा ने कहा कि तुम अंदर जाकर आराम कर लो। भगवान शिव जी के वरदान के अनुसार कुछ ही देर में उस बालक के प्राण निकल गए। मृत भांजे को देखकर उसके मामा ने विलाप करना शुरू किया। संयोगवश उसी समय शिवजी और माता पार्वती उधर से जा रहे थे। पार्वती माता ने भोलेनाथ से कहा कि हे स्वामी, मुझे इसके रोने का स्वर सहन नहीं हो रहा। आप इस व्यक्ति के कष्ट को अवश्य दूर करें। जब शिवजी मृत बालक के समीप गए तो वह बोले कि यह उसी साहूकार का पुत्र है जिसे मैंने बारह वर्ष की आयु प्रदान किया था। अब इसकी आयु पूरी हो चुकी है, लेकिन मातृभाव से विभोर हो माता पार्वती ने कहा कि हे महादेव, आप इस बालक को और आयु देने की कृपा करें, अन्यथा इसके वियोग में इसके माता पिता भी तड़प तड़प कर मर जाएंगे। माता पार्वती के पुनः आग्रह करने पर भगवान शिवजी ने उस लड़के को जीवित होने का वरदान दिया। शिवजी की कृपा से वह लड़का जीवित हो गया। शिक्षा पूरी करके लड़का मामा के साथ अपने नगर की ओर वापस चल दिया। दोनों चलते चलते उसी नगर में पहुंचे जहां उसका विवाह हुआ था। उस नगर में उन्होंने यज्ञ का आयोजन किया। उस लड़के के ससुर ने उसे पहचान लिया और महल में ले जाकर उसकी खातिरदारी की और अपनी पुत्री को विदा किया। इधर साहूकार और उसकी पत्नी भूखे प्यासे रहकर बेटे की प्रतीक्षा कर रहे थे। उन्होंने प्रण कर रखा था कि यदि अपने बेटे की मृत्यु का समाचार मिला तो वह भी प्राण त्याग देंगे, परंतु अपने बेटे के जीवित होने का समाचार पाकर वह बेहद प्रसन्न हुए। उसी रात्रि में भगवान शिव ने साहूकार के स्वप्न में आकर कहा कि हे श्रेष्ठी, मैंने तेरे सोमवार के व्रत करने और व्रत कथा सुनने से प्रसन्न होकर तेरे पुत्र को लंबी आयु प्रदान की है। इसी प्रकार जो कोई सोमवार या सोम प्रदोष का व्रत धारण करता है या इस कथा को पढ़ता और सुनता है, उसके सभी दुख दूर हो जाते हैं और सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। प्रेम से बोलिए हर हर महादेव, जय शिव शंभु, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।